खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण। आप देख रहे हैं देश का number one web news channel India time 24 news. पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली 9 अगस्त से AIIMS के आईसीयू में एडमिट हैं। डॉक्टर्स के अनुसार उनकी हालत काफी नाजुक है और bhajpa के तमाम बड़े नेता हर रोज उनसे मुलाकात करने के लिए पहुंच रहे हैं। आइए देखते हैं हमारी ये खास रिपोर्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi, केंद्रीय गृह मंत्री amitshah, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन, वित्त मंत्री nirmala sitaraman, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री राज्य मंत्री अश्विनी चौबे, bhajpa के कार्यकारी अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा, लोकतांत्रिक जनता दल के प्रमुख शरद यादव समेत कई नेता कल यानी शुक्रवार को अस्पताल जेटली से मुलाकात करने गए थे। गौरतलब है कि अरुण जेटली इस वक्त आईसीयू में एडमिट हैं और रात करीब साढ़े दस बजे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी जेटली से मिलने पहुंचे थे। सूत्रों की माने तो अरुण जेटली के फेफड़ों में पानी भर गया है, जिसकी वजह से उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही है। डॉक्टर्स लगातार पानी निकाल रहे हैं फेफड़ों से, लेकिन बार-बार फेफड़ों में पानी जमा हो रहा है। छियासठ वर्षीय जेटली को दिल की धड़कन तेज होने और बेचैनी की शिकायत के बाद शुक्रवार सुबह AIIMS के आईसीयू में एडमिट कराया गया था। चिकित्सकों ने तब कहा था कि उनका हेमोडायनामिक स्थिर बना हुआ है और विभिन्न क्षेत्र के विशेषज्ञ चिकित्सकों की टीम उनके उपचार की निगरानी कर रही है। अस्पताल ने शनिवार या रविवार को जेटली के स्वास्थ्य के संबंध में कोई ताज़ा बुलेटिन जारी नहीं की। आपको बता दें, अरुण जेटली डायबिटीज के मरीज हैं और उनका किडनी ट्रांसप्लांट हो चुका है। कुछ समय पहले उनका सॉफ्ट टिश्यू कैंसर बीमारी के बारे में पता चला था। जानकारी के अनुसार जेटली ने मोटापे से छुटकारा पाने के लिए बैरिएट्रिक सर्जरी भी कराई थी। डॉक्टर्स की माने तो अरुण जेटली का हेमोडायनामिक स्टेबल है। इसका मतलब है कि उनका ब्लड प्रेशर और पल्स रेट बिल्कुल ठीक चल रहा है। और भारतीय जनता पार्टी के तमाम कद्दावर नेता अरुण जेटली से मुलाकात करने के लिए हर रोज पहुंच रहे हैं, उनका हालचाल जान रहे हैं और पूरा देश अरुण जेटली के जल्द से जल्द ठीक होने की कामना कर रहा है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time24 News. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।